हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने सेव टमाटर की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए, सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा घी डालेंगे। घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब ये घी बहुत अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें थोड़े से सरसों के दाने, जीरा और एक पिंच हींग पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, सूखा धनिया, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, इन सारे मसालों को डाल देंगे। कोई भी मसाला अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन मसालों को हम घी में अच्छे से भून लेंगे। अब ये मसाले हमारे भुन गए हैं। इसके बाद हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अदरक डालेंगे। इसे भी मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। दो चम्मच दही डालेंगे फेंट के। इसे भी मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। थोड़ा सा इसमें मैंने वन टेबल स्पून पानी डाला है। दो टमाटर मोटे पीसों में कट करके डालेंगे और इन्हें भी मसालों के साथ भून लेंगे। ये मैंने पीसों में कट करके डाले हैं। अब ये टमाटर भी हमारे भुन गए हैं। अब यहाँ पर हम दो टमाटर बारीक पीस के डालेंगे। इसे भी मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे। जब तक ग्रेवी हमारे इसमें घी ना छोड़ दे, तब तक हम इसे इसी तरह से भूनते रहेंगे घी छोड़ने तक। अच्छे से भून लेंगे। इसे मैं पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक के पका लूँगी। अब ये ग्रेवी हमारी अच्छे से पक गई है, चारों तरफ़ घी भी आने लगा है। अब हम इसमें एक कप मोटे वाले सेव डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये सेब मैंने पहले से बना के रखे हुए हैं। अब हम इसमें आवश्यकता के हिसाब से पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने हाफ ग्लास पानी ऐड किया है। अगर आपको कम लगे पानी तो इसमें थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। इसे हमें लो फ्लेम पर 10 मिनट तक पकाना है। 10 मिनट तक इसे पकने के बाद चेक करेंगे। इस सब्जी को पकते हुए 10 मिनट हो गई हैं। मेरे को इसमें थोड़ा सा पानी कम लग रहा था तो मैंने इसमें हाफ ग्लास पानी और ऐड किया था। यहाँ पर आधा चम्मच पिसी हुई चीनी डाली है। चीनी की जगह थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं। वन फोर टी स्पून गरम मसाला डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब ये सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर हम इसकी गैस बंद कर देंगे। इसे हम रोटी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। अब ये हमारी टमाटर सेव की Rajasthani Sabji बनकर तैयार हो गई है। Thank you.